आज के इस वीडियो में आप लोग समझने वाले हैं वुर्टज अभिक्रिया काफ़ी महत्वपूर्ण है Board Exam के हिसाब से, चाहे आप किसी भी स्टेट से हों, आप लोगों को तैयार कर लेना चाहिए। ये जो हमारा है वुर्टज अभिक्रिया, वो हेलो एल्केन की रासायनिक अभिक्रिया है। हेलो एल्केन की रासायनिक अभिक्रिया। हेलो एल्केन का पहचान क्या है? एक आपके पास एल्किल ग्रुप है, इसमें हैलोजन तत्व जुड़ा है तो ये हेलो एल्केन कहलाता है। बस सिंपल है, इसको हम सोडियम के साथ क्रिया करा दें, सोडियम के साथ, सोडियम के साथ क्रिया करा दें तो NaX के साथ NaX बनाएगा। लेकिन संयोग से बात ये हो जाती है कि जब X निकल जाएगा भाई तो R कहाँ जाएगा, इसका भी तो कहीं ना कहीं बैलेंस बनना चाहिए। तो फिर अपन करते हैं क्या है, एक और RX ले लेते हैं। मतलब एल्किल हैलाइड का, हम एल्किल हैलाइड की बात कर रहे हैं या हेलो, हेलो एल्केन की बात कर रहे हैं, इसके हम दो अणु ले लिए। जब दो अणु हमने हेलो एल्केन ले लिया तो दो अणु हमने सोडियम भी ले लिया। और सिंपल है बच्चों, इसका जब रिएक्शन कराते हैं तो बहुत ही सिंपल सा उत्पाद बनता है हमारा। Na, दो Na हो गया तो ऑलरेडी आपको पता होगा कि दो X को उठाएगा और टू एन ए एक्स बना लेगा, बचेगा R और R। R का मतलब एल्किल ग्रुप और ये R। जब दो एल्किल ग्रुप मिल जाते हैं तो एल्केन बनता है, जिसे ही हम पैराफिन कहते हैं, जिसे ही हम पैराफिन कहते हैं। और Na है जो है X से क्रिया करके NaX बनाता है। बात रही यहाँ पे दो N, तो यहाँ पर दो का मल्टीप्लाई कर दें, दो X है तो हमारा दो X हो गया। ये जो अपक्रिया है वो शुष्क ईथर के उपस्थिति में संपन्न होता है। किसके उपस्थिति में बच्चों? शुष्क ईथर, बिल्कुल एकदम शुष्क ईथर के उपस्थिति में संपन्न होता है। क्लियर है इतना? चलिए, आर के जगह आप कोई भी एल्किल ग्रुप जोड़ दो, जैसे मैं यहाँ पे एक एल्किल ग्रुप जोड़ देता हूं सी टू एच फाइव और X का मतलब हैलोजन तत्व ब्रोमीन जोड़ देता हूं। यहाँ पर दो अणु मैं सोडियम का लेता ही हूं। फिर से बच्चों मैं वही सी टू एच फाइव, ठीक, एक एल्किल हैलाइड ले लिया, यानी ब्रोमीन जोड़ दिया। अब बनेगा क्या, ये बी आर एन ए के साथ क्रिया करेगा। वैसे फिलहाल देखा जाए तो सी टू एच फाइव एक एल्किल ग्रुप, दूसरा alkyl group C two H five, बाकी हमारा टू एन ए बी आर बनाएगा और सिंपल तरीके से ये हमारा वुर्टज अभिक्रिया कंप्लीट हो जाता है। वुर्टज अभिक्रिया में हमने जो एल्किल हैलाइड लिया, इसमें दो अणु एल्किल हैलाइड के थे, सोडियम के साथ क्रिया करा दी, या तो आप कॉपर के साथ या सिल्वर चूर्ण के साथ क्रिया करा दो। हाँ, इसमें जो उत्प्रेरक है वो शुष्क ईथर ही रहेगा। इसी प्रकार आप वुर्टज फिटिंग अभिक्रिया भी पढ़ेंगे, फिटिंग अभिक्रिया भी पढ़ेंगे, तीनों रिएक्शन सेम होते हैं, बस यहाँ पर डिफरेंस इतना होता है, वुर्टज अभिक्रिया में दोनों एल्किल हैलाइड है, वुर्टज फिटिंग में एक एल्किल हैलाइड एक एरिल हैलाइड रहता है, और जब फिटिंग अभिक्रिया की बात करते हैं तो दोनों एरिल हैलाइड होता है। इस प्रकार से आप वुर्टज, वुर्टज फिटिंग, फिटिंग अभिक्रिया भी सीख सकते हैं। उम्मीद करता हूं आज का छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा। लाइक करें, शेयर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।